हेलो crypto फैमिली, फिर से स्वागत है आपके चैनल में। गाइस इस वीडियो में मैं आप लोगों के सारे कंफ्यूजन को क्लियरिफाई करूंगी। गाइस जो भी मार्केट में चल रहे हैं B R C twenty token, memes token और क्या हुआ था कल जो है बाइनेंस ने क्यों विड्रॉल बंद कर दिए थे, मतलब आप लोग विड्रॉल नहीं कर पा रहे थे, उसका पूरा रीज़न जो भी गाइस आया है मैं पूरा डिटेल में बताऊंगी, तो आप लोग लास्ट तक वॉच कीजिएगा गाइस। और अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो सबसे पहले गाइज आप लोगों को बता देती हूँ कि जो बाइनेंस ने क्लोज़ किया था, टेम्प्रोरी क्लोज था गाइज, आपने क्योंकि वहाँ पे क्या हो रहा था, बहुत लार्ज वॉल्यूम में जो है पेंडिंग ट्रांजेक्शन हो रहे थे, विड्रॉल हो रहे थे, इसके लिए उन्होंने वहाँ पे टेम्प्रोरी क्रॉस किया था। और उनकी मतलब तुरंत ट्वीट करके भी उनकी टीम ने बता दिया था यहाँ पे कि वर्किंग चल रहा है, वो फिक्स कर देंगे और रीओपन कर देंगे, और उन्होंने कर भी दिया था। तो यही रीज़न था, कुछ हुआ नहीं था ऐसा, बस वहाँ पे जो है बहुत लार्ज वॉल्यूम में मतलब ट्रांजैक्शन हो रहे थे, विड्रॉल हो रहे थे, इसी के कारण आपने देखा भी होगा कल जो है मार्केट का पूरा ज़्यादा क्रैश हो गया था, मार्केट बहुत धड़ाम से गिर गया था गाइस, और उसके कारण तो अल्ट कॉइन भी सारे गिर गए थे गाइस, आपने देखा था। और चलिए अब आपको हम बता देते हैं B R C twenty. Guys जैसे आप लोगों को पता है T R C twenty, E R C twenty, B E P twenty, उसी तरह अभी जो है bitcoin B R C twenty, मतलब जैसे आप लोगों को पता है टी आर सी ट्वेंटी मतलब ट्रॉन बेस्ड ब्लॉकचेन है और E R C twenty Ethereum based blockchain है, उसी तरह जो बी आर सी ट्वेंटी आया ये bitcoin बेस्ड ब्लॉकचेन है गाइज, ये ब्लॉकचेन है। और इसमें क्या है, ये मेनली मीम्स टोकन के लिए ही बनाए गए हैं गाइज। मतलब यहाँ पे क्या है, आप किसी भी मीम्स टोकन को बाय सेल कर सकते हो। और उससे भी अच्छी बात यहाँ पे ये है गाइज कि आप अपना खुद का मीम्स टोकन यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। लेकिन इन्होंने यहाँ पे कुछ शर्त रखे हैं, जैसे कि आपको चार डिजिट का ही टोकन का नेम रखना होगा। और, और यहाँ पे ये भी फिक्स है कि अगर आपने एक बार जो भी इसका वॉल्यूम रख दिया, सप्लाई रख दिया, वो फिक्स रहेगा, उसमें कोई आप घटाओ या बढ़ा नहीं सकते हो गाइस, वो बात है। और ऐसा क्यों कर रहे हैं गाइस, क्योंकि देखिए अगर एक नाम का टोकन मार्केट में बार-बार आता है, थोड़ा बहुत चेंज करते करते, तो फ्रॉड होने का चांसेस बहुत ज़्यादा बन जाता है। तो इसको डिक्रीमेंट करने के लिए, इसको घटाने के लिए बहुत अच्छा मतलब एक उठा कदम उठाया गया है, जिसमें कि चार नेम का मतलब आप वो नेम को रिपीट नहीं कर सकते हो और जिससे फ्रॉड होने का चांसेस कम रहेगा गाइस। तो ये था, आपको समझ में आ गया होगा, ये सिंपल जो है bitcoin बेस्ड ब्लॉकचेन है गाइस। और आपको कहाँ से इसको बाय और सेल करना है गाइस, आप यहाँ पे देख सकते हो।
एक Unisat wallet है जहाँ से आप इसको बाय और सेल कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये मैंने आपको सिंपल क्रोम पे दिखाया है इसका, तो आप इसके ऐप को डाउनलोड करके वहाँ पे आप बाय एंड सेल कर सकते हो गाइस। गाइस ये आप पे डिपेंड करता है, क्योंकि आपको पता होगा Cryptocurrency बहुत ज़्यादा रिस्की है, क्योंकि धड़ाम से जो है मतलब क्राइसिस भी आ जाते हैं और बहुत पंप भी कर जाता है। मतलब इसमें दोनों प्रोबेबिलिटी है, आप करोड़पति भी बन सकते हो गाइस और आपका पोर्टफोलियो जीरो भी हो सकता है। तो जो भी करे पूरे सोच समझ के करे और स्मॉल अमाउंट में ही इन्वेस्ट करे गाइस, क्योंकि आप देख रहे हो अभी सारे मीम्स टोकन जो हैं अभी बहुत ज़ोर शोर से मार्केट में चल रहे हैं। जैसे पेपे एक तरह से तुरंत आया और इसकी तुरंत लिस्टिंग भी हो गई गाइस गाइस बाइनेंस पे। तो बाइनेंस ने ऐसा क्यों किया इसका कोई रीज़न नहीं पता कि पाँच छः दिन का टोकन आया और तुरंत लिस्टिंग भी कर दी गई, लेकिन उन पे उनका फ़ायदा हुआ, इसके लिए उनको वॉल्यूम बढ़ाना था इसके लिए कर दिया। लेकिन हम लोगों को इससे डर है कि उन्होंने ट्वीट करके ये भी बता दिया कि आप लोगों को रिस्क है, अगर आप लोग इसमें इन्वेस्ट करते हो तो ये आप लोग सोच समझ के करें। तो यही गाइज मैं भी बोलती हूँ कि किसी भी कॉइन में सोच समझ के इन्वेस्ट करो, क्योंकि इसका कुछ फ्यूचर नहीं है, कभी भी ये आ सकता है और कभी भी जा सकता है। मतलब आपका पोर्टफोलियो जीरो हो सकता है या आपका पोर्टफोलियो फाइव टाइम्स इंक्रीमेंट भी हो सकता है, तो सोच समझ के इन्वेस्ट करें। तो आप देख सकते हो गाइस जितनी भी मीम्स टोकन है BRC-20 जैसे पेपे, और एक बहुत ज़ोर शोर से मार्केट में अभी ऑडी भी चल रहा है गाइस, उसमें भी लोग इन्वेस्ट करके अच्छा खासा प्रॉफिट भी बुक कर रहे हैं। लेकिन जैसे कल मार्केट धड़ाम से गिरा था वैसे इस सब टोकन में भी जो है मार्केट मतलब गिरावट देखने को मिली थी गाइस, आप देख सकते हो। तो यही सारे थे मीम्स टोकन गाइस, और मेन था BRC-20 क्लेरिफाई करना। होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। लेकिन अभी भी अगर आप किसी टोकन में इन्वेस्ट करना चाहते हो गाइस तो प्लीज़ मुझे कमेंट करो और मैं उस, उसके नेम भी आप वहाँ पे लिख देना, मैं उसको सर्च करूँगी, रिसर्च करूँगी और आप लोगों के लिए वीडियो लेके आऊँगी। तो गाइज़ आज यही सारे मीम्स टोकन और BRC-20 का अपडेट था। आपको होप वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।